भैया है ना स्टार्ट। गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं? उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे। और आज हम देखिए आपको लेकर आए हैं इंग्लिश का बहुत ही बेहतरीन, बहुत अच्छा और बहुत ही प्रेरणादायक, बहुत खूबसूरत सा टॉपिक, जिसका नाम है Kalpana Chawla. देखिए Kalpana Chawla का नाम आपने शायद सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो आज हम उनके बारे में आपको इस चैप्टर के माध्यम से बताएंगे कि Kalpana Chawla भारतीय मूल की महिला थी जो कि नासा यानी कि अमेरिका की जो स्पेस एजेंसी है उसमें काम किया करते थे बच्चों। और उन्होंने मतलब उनका सपना था कि वो आकाश में उड़ें, एक पायलट बने, हवाई जहाज़ को उड़ाएं। तो उनका सपना किस्मत ने पूरा किया, लेकिन अफसोस अफसोस यह है कि वो अंतरिक्ष की यात्रा करने के बाद वापस धरती तक सही सलामत नहीं आ सकी। खैर, लेकिन हमें <coughs> उनके इस जीवन से, उनके इस उत्साह से कुछ ना कुछ सीखना चाहिए, प्रेरणा लेनी चाहिए। तो बच्चों आज हम सिखाएंगे, आपको पढ़ाएंगे इंग्लिश का चैप्टर Kalpana Chawla. इनके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं इस Book के माध्यम से, किताब के माध्यम से। हमारे साथ बने रहिएगा अपने इस R P public school JOGITHER के साथ और सीखते रहिएगा इंग्लिश और हिंदी और बहुत सारे सब्जेक्ट्स जो कि आपके सिलेबस में लगाए गए हैं, किताबों में हैं, वो सब बारी बारी से आपको वीडियो के माध्यम से देखने को मिलेंगे। तो सारे बच्चे इस चैनल पर बने रहिएगा और देखते रहिएगा ये खूबसूरत सी वीडियोज़ और अपनी इस किताब के माध्यम से, किताब की पढ़ाई के माध्यम से। चलिए अब हम सिखाते हैं आपको Book कैसे पढ़ते हैं और इसको कैसे इसका मीनिंग निकालते हैं। चलिए बच्चों अब हम आपको सिखाते हैं कि इस चैप्टर हमने अभी आपको ऐसे ही बताया था अभी ओरल। चलिए बच्चों हम आपको सिखाते हैं कि किताब कैसे पढ़ते हैं, इंग्लिश कैसे पढ़ते हैं। और ये 3rd class की Book है, Book का नाम है अत्यंत सीरीज की English Reader. तो प्यारे बच्चों हमने आपकी आपको बताया कि आज हम सिखाएंगे आपको Kalpana Chawla के बारे में बताएंगे। तो लेसन नंबर 9 है जिसका नाम है Kalpana Chawla. <coughs> तो हमने बताया था आपको, पहले वीडियो में बता चुके हैं कई बार कि बच्चों किसी भी चैप्टर को पढ़ने से पहले, किसी भी लैंग्वेज को सीखने से पहले हमें उसका जो शब्दकोश है उसकी जानकारी होनी चाहिए, उसकी नॉलेज होनी चाहिए। तो इसी श्रृंखला में हम आज भी इस चैप्टर के पहले मीनिंग पढ़ते हैं, उसके बाद बच्चों बारी बारी से ये पूरा चैप्टर आपको पढ़ना सिखाएंगे। तो देख लेते हैं इसके मीनिंग। तो देखो प्यारे बच्चों इसके मीनिंग दिए हुए हैं, ध्यान से समझेंगे सारे बच्चे, उंगली रख लेंगे अपनी अपनी किताब में, जहाँ भी वीडियो देख रहे हैं वहाँ पर। तो पहला वर्ड है बच्चों बॉर्न। ये लिखा है बच्चों born, B O R N, born. Born मान होता है जन्म, यानी कि जन्म लेना। फिर लिखा है बच्चों owner, O W N E R. Owner का मतलब होता है मालिक, किसी भी चीज़ का मालिक को हम ऑनर बोलते हैं। फिर बच्चों लिखा है house wife, H O U S house wife. House wife का मतलब होता है गृहिणी, यानी कि जो घर में रहकर काम करती है कोई भी लेडीज़, उसको हम कहते हैं हाउस वाइफ।
फिर लिखा है बच्चों vegetarian, V E G E T A R I A N, इसे कहते हैं वेजिटेरियन। वेजिटेरियन हिंदी में भी लिखा हुआ है, कितना अच्छा बात है, देखो उसमें उच्चारण भी लिखा हुआ है। तो वेजिटेरियन का मीन होता है बच्चों शाकाहारी, यानी कि जो मांस नहीं खाते, जो साग सब्जी आटा दाल चावल ये सब खाते हैं उनको शाकाहारी कहते हैं। फिर लिखा है एक्सट्रोवर्ट। एक्सट्रोवर्ट ये हिंदी में लिखा है extrovert, E X T R O V E R T. Extrovert का होता है बहिर्मुखी। बहिर्मुखी का मतलब बहुत ही प्रतिभाशाली, जिसके अंदर बहुत सारा ज्ञान हो, बहुत सारी नॉलेज हो, उसको बहिर्मुखी कहते हैं। फिर लिखा है ड्रीम्स, डी आर ड्रीम्स लिखा है बच्चों, D R E A M S, dreams, dreams माने होते हैं सपने। फिर लिखा है research, R E R E S E A R C I, research. Research माने होती है शोध करना, यानी कि कोई खोज करना है, नए नए कोई आविष्कार करना, किसी के बारे में जानकारी जानकारी लेना, उसे रिसर्च कहते हैं। फिर लिखा है बच्चों scientist, S C I E N T I S T, scientist Hindi में भी लिखा हुआ है। साइंटिस्ट का मतलब वैज्ञानिक, वैज्ञानिक मतलब जो नए नए अनुसंधान करते हैं, नए नई खोज करते हैं, नए नए आविष्कार करते हैं, उन्हें हम वैज्ञानिक कहते हैं। फिर लिखा है बच्चों सक्सेसफुली, इसका मतलब होता है बच्चों सफलतापूर्वक। फिर लिखा है broke, B R O K broke, broke माने होता है फट गया या फट गया कोई, जैसे Kalpana Chawla का हवाई जहाज फट गया था। फिर लिखा है traveller, T R A V E double L E R, traveller, traveller माने यात्री, यानी कि यात्रा करने वाला। ये तो बच्चों इस चैप्टर के हो गए मीनिंग, जिससे आपको बहुत सारे जो शब्दकोश हैं अंग्रेजी के वो समझ में आए होंगे और आपकी अंग्रेजी को और मजबूत करने में सहायता देंगे आपके लिए। तो प्यारे बच्चों इनको याद रखिएगा। चलिए अब हम सिखाते हैं आपको इस लेसन के बारे में। ये चैप्टर है बच्चों chapter number 9, Kalpana Chawla. फिर बता दें आपको, देखिए कैसे हम इंग्लिश पढ़ते हैं, कैसे इसका मीनिंग निकालना चाहिए, ध्यान से समझेंगे सारे बच्चे। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। ये देखिए यहाँ पे लिख लेंगे सारे बच्चे। लिखा है Kalpana Chawla was born on six January 1961 at Karnal in India. Kalpana Chawla ये नाम है बच्चों, इसको नाम को नाम ही पढ़ते हैं। Kalpana Chawla माने Kalpana Chawla, वाज बॉर्न माने पैदा हुई थी या जन्म हुआ था, ऑन माने को या पर भी कह सकते हैं। सिक्सटीन सिक्स्थ जनवरी यानी 6 जनवरी 1961 अर्थात 1961 को एट करनाल, करनाल में, इन इंडिया माने भारत में। यानी कि Kalpana Chawla का जो जन्म है वो कर, भारत में करनाल एक जगह है, वहाँ पर 6 जनवरी 1961 को जन्म हुआ था। आगे लिखा है बच्चों, her father's name is mister Banarasi Lal. Her father's माने उनके पिता का, हर माने उनके फादर्स माने पिता का, नेम माने नाम, इज माने है मिस्टर <coughs> यानी कि श्रीमान बनारसी लाल, यानी Kalpana Chawla के जो पिता हैं उनके पिता का नाम क्या है? Banarsi Lal. He is the owner of a tyre factory. He is, he माने भाई, इज माने हैं, the owner माने मालिक, जैसे कभी हमने मीनिंग में बताया था ओनर माने मालिक होता है। वो एक मालिक हैं ऑफ माने के अ टायर फैक्ट्री, एक टायर जो टायर बनते हैं गाड़ियों के, फैक्ट्री माने होता है कारखाना, यानी एक टायर बनाने वाली जो कारखाना है, जो फैक्ट्री है, उसके मालिक हैं उनके पिता। Her mother's name is Sanyogita. Her माने उनकी, मदर्स माने माँ का, नेम माने नाम, इज माने है, संयोगिता माने होती है संयोगिता। ये नाम है, नाम को नाम ही पढ़ते हैं बच्चों, वैसा ही जो होता है। तो हर मदर्स नेम उनकी माँ का नाम, इज माने है, संयोगिता माने संयोगिता, उनकी माँ का नाम संयोगिता है। She is a house wife. She माने भाई, इज माने है, अ माने एक, हाउस वाइफ माने होती हैं गृहिणी, यानी कि भाई कौन है, वो एक गृहिणी हैं। आगे देखिए बच्चों लिखा है Kalpana Chawla was a strict vegetarian Hindu. Kalpana Chawla माने Kalpana Chawla, वाज माने थी, आ मीन्स एक स्ट्रिक्ट माने होता है नियमबद्ध या सख्त कह सकते हैं, वेजिटेरियन हिंदू यानी कि बहुत ही सख्त शाकाहारी हिंदू थी। She was one brother, sorry she has one brother. She has माने उनका है या उनके पास है या उनका है कह सकते हैं। वन माने एक, ब्रदर माने भाई, उनका एक भाई है। His name is Sanjay. His माने उन, उसका या उनका, नेम माने नाम, इज माने है, संजय माने संजय, उसका नाम संजय है। She also had an elder sister name Sunita Chaudhary. She माने वह, आल्सो माने भी, हैड माने या उनकी थी या उनके पास थी, वो रखती थी, एन माने एक, एल्डर माने बड़ी, सिस्टर माने बहन, यानी कि उनकी एक बड़ी बहन भी थी। नेम उनका नाम था सुनीता चौधरी। उनकी एक बड़ी बहन भी थी, यानी सुनीता चावला की एक बड़ी बहन थी जिनका नाम था सुनीता चौधरी, और उनके एक भाई थे छोटे उनसे, उनका नाम था Sanjay. She was an extrovert. She was वह थी, एन एक्स्ट्रोवर्ट का मतलब होता है बहिर्मुखी, यानी कि बहुत ही प्रतिभाशाली। वो एक बहुत प्रतिभाशाली, बहुत ही बहिर्मुखी एक महिला थी। She she was always among the top five student of her class. She was वह थी, ऑलवेज माने हमेशा, या वो हमेशा रहती थी, एमंग माने में, the top five माने होता है सबसे श्रेष्ठ, सबसे बढ़िया, सबसे अच्छे जो पांच विद्यार्थी थे ऑफ हर क्लास उनकी कक्षा के, उनमें गिनी जाती थी। यानी कि उनकी क्लास के जो पांच टॉप लेवल के जो विद्यार्थी थे, यानी कि बहुत अच्छे पढ़ने वाले बच्चे थे पांच, उनमें वो थी। She used to draw aeroplanes and coloured charts, colourful charts. She use to draw, she माने वह, यूज टू ड्रा का मतलब होता है बनाया करती थी, एरोप्लेन्स माने होते हैं हवाई जहाज़ के चित्र, वो हवाई जहाज़ के चित्र बनाया करते थे, एंड कलरफुल चार्ट्स, जो कलरफुल चार्ट्स होते थे, चार्ट पेपर होता है उस पर बनाती थी और उन पर कलर भरती थी, यानी कि उनमें रंग भरती थी। She had dreams of flight. She had dreams, उनका सपना था, और फ्लाइट माने उड़ने का, यानी कि उनका उड़ने का सपना था, वो उड़ान भरना चाहती थी, उन्हें सपना देखती थी कि मैं भी आकाश में उड़ूँ।
She had an ambition to become a pilot and fly high in the sky. She had an ambition, she had उनकी थी एन एम्बिशन माने महत्वाकांक्षा, इच्छा, टू बिकम माने बनने की या होने की, और पायलट माने पायलट यानी जहाज़ उड़ाने वाले को हम पायलट कहते हैं। उनकी एक पायलट बनने की इच्छा थी, एक महत्वाकांक्षा थी, एंड फ्लाई उड़ने की इच्छा थी, हाई माने ऊपर, इन the sky माने आकाश में। उनकी एक पायलट बनने की इच्छा थी और आकाश में ऊंचा उड़ने की इच्छा थी। आगे लिखा है बच्चों, इन इन 1988, यानी कि इन माने में 1988 माने 1988 में Kalpana started work at NASA Ames research centre as a space scientist. Kalpana Chawla ने 1988 में स्टार्टेड माने शुरू कर दिया, वर्क माने काम करना, एट नासा। नासा आप जानते हो अमेरिका की एक रिसर्च सेंटर, स्पेस सेंटर है, उसको नासा कहते हैं। अपने इंडिया का है उसको हम इसरो कहते हैं। तो Kalpana Chawla ने 1988 में नासा में काम करना शुरू कर दिया, एम्स रिसर्च सेंटर, जिसका नाम है Ames research centre as a space scientist, एक स्पेस साइंटिस्ट के रूप में, यानी कि कह सकते हैं एक अंतरिक्ष वैज्ञानिक के रूप में उसने वहाँ पर काम करना शुरू कर दिया नासा में। इन 1994, इन माने में 1994 का मतलब होता है उन्नीस सौ चौरानवे, यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे में she was selected by NASA. She was selected माने उसको चुन लिया गया, सेलेक्ट माने चुन लेना, she was selected उसको चुन लिया गया बाय नासा, नासा के द्वारा, जो अमेरिका का स्पेस सेंटर है उसके द्वारा नासा ने, यानी नासा ने जो कल्पना, Kalpana Chawla थी उन्नीस सौ चौरानवे उसको अपने यहाँ चुन लिया वैज्ञानिक रूप में। तो she completed her task successfully. She उसने कंप्लीट माने पूरा किया, हर माने अपना टास्क माने बच्चों काम होता है और वर्क माने भी काम होता है, ठीक है। तो उसने अपना जो वर्क था, जो काम था, सक्सेसफुली माने सफलतापूर्वक, कंप्लीट माने पूरा कर लिया। आगे क्या लिखा है देखिए, it was first February 2003, यानी कि 1 फरवरी 2003 का दिन था या 3 का समय था। Just 16 minutes before landing, just माने ठीक, 16 मिनट्स माने होते हैं 16 मिनट, बिफोर माने पहले, लैंडिंग माने उतरना, धरती पर आना, नीचे उतरना, यानी कि ठीक धरती पर उतरने से 16 मिनट पहले the space shuttle broke up in the air. कितने दुख की बात है बच्चों यहाँ पर। द स्पेस शटल ब्रोक यानी कि स्पेस शटल था उसका, यानी कि उसका जो अंतरिक्ष यान था, ब्रोकअप माने फट गया, इन द एयर माने हवा में। बच्चों जिस स्पेस उसमें शटल में यानी कि अंतरिक्ष यान में जो Kalpana Chawla अंतरिक्ष में गई थी, चांद पर गई थी 2003 में, जब वो वापस आ रही थी तो धरती से 16 मिनट की दूरी उसकी रह गई थी, तभी वो फट गया। और वो फट जाने से वो बेचारी धरती पर दोबारा वापस ज़िंदा नहीं लौट पाई। Every Indian felt deeply grieved over the loss of Kalpana. Every Indian, प्रत्येक भारतीय को फेल्ट माने महसूस हुआ या लगा, डीपली ग्रीव्ड माने बहुत दुख होना, यानी प्रत्येक भारतीय ओवर the loss, loss का मतलब होता है खो देने पर कल्पना को, यानी Kalpana Chawla को खो देने पर प्रत्येक भारतीय को बहुत ही गहरा दुख हुआ। डीपली माने गहरा, ग्रीव माने दुखी होना, बहुत ही गहरा दुख हुआ। अब इंडियन को क्यों दुख हुआ? क्योंकि वो हमारे भारतीय मूल की थी, भले ही अमेरिका में काम कर रही थी, अमेरिका के स्पेस सेंटर में काम कर रही थी, लेकिन हमारे भारत की रहने वाली थी, भारत में भारतीय मूल की थी, उनके माता पिता जो थे भारत के थे, इसलिए प्रत्येक भारतीय की उस समय आंखें नम हो गई थी बच्चों। She was the first Indian women space traveller. She was वह थी दी फर्स्ट माने पहली, इंडियन वुमेन माने भारतीय महिला, स्पेस ट्रैवलर का मतलब होता है अंतरिक्ष यात्री, यानी कि वो सबसे पहली भारतीय अंतरिक्ष यात्री महिला थी। इससे पहले कोई भारतीय महिला अंतरिक्ष में नहीं गई थी। तो प्यारे बच्चों, इस चैप्टर में कल्पना के बारे में इतना बताया गया, इतनी अच्छी बातें बताई गई, उनके जोश और जज्बे के बारे में बताया गया। तो प्यारे बच्चों, कहीं ना कहीं आप भी <coughs> इस लेसन से, कल्पना के जीवन से बहुत कुछ सीख सकते हैं और आप भी कहीं ना कहीं अपने आप को कम मत आंकिए। आप भी इन सबको पढ़कर, इनसे प्रेरणा लेकर कहीं ना कहीं ऊंचाइयों तक पहुंचने का आपके अंदर भी जोश और जुनून होना चाहिए, तभी आप कुछ कर सकते हैं। तो ऐसे जो महान व्यक्तित्व होते हैं, जैसे कि Kalpana Chawla हैं, जैसे हमने आपको इनके बारे में बताया इस चैप्टर के माध्यम से, तो प्यारे बच्चों आप भी सीखिए और समझिए और इन्हीं की तरह और इनसे बढ़िया बनने का प्रयास कीजिए, जैसे कि आपके देश का नाम रोशन हो, आपके माता पिता का नाम रोशन हो, आपके बड़ों का, आपके क्षेत्र का, आपके गुरुजनों का नाम रोशन हो, जिससे कि सब भारतीय आप पर गर्व करें और आपका नाम सुनते ही उनका सीना गर्व से फूल जाए, चौड़ा हो जाए। तो इन्हीं शब्दों के साथ बच्चों हम अपनी वाणी को विराम देंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको थोड़ा सा होमवर्क देते हैं। आप सब बच्चों को ये चैप्टर इस वीडियो के माध्यम से पढ़कर अपने मम्मी पापा को, अपने बड़े हैं उनको बोल बोल कर पढ़ के सुनाना है। और इसके जो मीनिंग्स हैं, जो इसके वर्ड्स मीनिंग पीछे दिए हुए हैं, ये वाले बच्चों जो हमने पढ़ाए थे, ये आपको लर्न करने हैं, याद करने हैं और अपने क्लास के टीचर को जाके जो आपको पढ़ाते हैं सब्जेक्ट वाला, उनको जाके सुनाने हैं, तभी आपकी नॉलेज बढ़ेगी। और हमें उम्मीद है कि आप ये अच्छी तरह से पूरा करेंगे। तो प्यारे बच्चों ध्यान रखिएगा, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो अपने इष्ट मित्रों को, दोस्तों को, और जिनको कुछ ना कुछ नॉलेज चाहिए इस चैनल के माध्यम से, तो उनको भी आप बता दें, अपने व्हाट्सएप के माध्यम से, किसी माध्यम से उनको वीडियोस पहुंचा दें, जिससे कि उनको भी इसका लाभ मिल सके। तो हमें आपसे उम्मीद है कि आप इस पर खरे उतरेंगे और हम भी कोशिश करेंगे कि हम आप इसी तरह से खूब अच्छी अच्छी जानकारी और अच्छे से पढ़ाने का प्रयास करते रहेंगे, जानकारी देते रहेंगे। बस आज की वीडियो यहीं तक, तब तक के लिए नमस्कार।